मेहनत का फल एक गाउं में दो मित्र नकुल और सोहन रहते थे नकुल बहुत दार्मिक था और बबान को बहुत मानता था जबकि सोहन बहुत मैन थी था एक बार दोनों ने मिलकर एक भी का जमीन खरी दी जिससे वे बहुत फसल उगा कर अपना गर बनाना चाहते थे सोहन तो खेत में बहुत मैनत करता लेकि नकुल कुछ काम नहीं करता बलकि मंदिर में जाकर बगवान से अच्छी फसल के लिए प्रातना करता था इसी तरह समय बीटा गया कुछ समय बाद फसल पकर त्यार हो गई जिसको दोनों ने बजार ले जाकर बेज दिया उनको अच्छा पैसा मिला गर आकर सोहन नकुल को कहा कि इस दन का हिसा मुझे ज़्यादा मिलेगा क्योंकि मैंने खेत में ज़्यादा मैनत की है ये बात सुनकर नकुल बोला नहीं दन का तुम से ज़्यादा इसा मुझे मिलना चाहिए क्योंकि मैंने भगवान से इसकी प्रात्ना की तब हमको अच्छी फसल हुई है भगवान के बिना कुछ संबव नहीं है जब वे दोनों इस बात को आपस में नहीं सुल जा सके तो दन के बंटवारे के लिए दोनों को गाओं के मुख्या के पास पहुंचे मुख्या ने दोनों की सारी बाते सुनकर उन दोनों को एक-एक बोरा चावल का दिया जिसमें कंकड मिले थे मुख्या ने कहा कल सुबह तक दोनों को इस में से चावल और कंकड अलग करके लाने है तब मैं निर्ने करूंगा कि इस दन का ज्यादा हिस्सा किसको मिलना चाहिए दोनों चावल की बोरी लेकर अपने गर चले गए सोहन ने रात पर जाकर चावल और कंकड को अलग किया लेकिन नकुल चावल की बोरी को लेकर मंदिर में गया और बगवान से चावल में से कंकड अलग करने की प्रातना की अगले दिन सोहन जितने चावल और कंकड अलग कर सका उसको ले जाकर मुख्या के पास गया जिसे देखकर मुख्या खुस हुआ नकुल वैसी की वैसी बोरी को ले जाकर मुख्या के पास गया मुख्या ने नकुल को कहा कि दिखाओ तुम ने कितने चावल साफ किये नकुल ने कहा कि मुझे भगवान पर पूरा बरोसा है कि सारे चावल साफ हो गए होंगे जब बोरी को खोला गया तो चावल और कंकड वैसे के वैसे ही थे जमिदार ने नकुल से कहा भगवान तब ही साहिता करते है जब तुम मेहनत करते हो जम्मिदार ने धन का ज़्यादा हिसा सोहन को दिया इसके बाद नकूल भी सोहन की तरह खेत में मैनत करने लगा अब की वार उनकी फसल पहले से बहुत अच्छी हुई कहानी से सीख कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हमें कभी भगवान के वरों से नहीं बैठना चाहिए सफलता पराप्त करने के लिए मैनत करनी ही पड़ती है तो दोस्तों अगर आपको मेरी स्टोरी अच्छी लगे तो इसको लाइक कर देना, सब्क्राइब कर देना और सेर कर देना और नई कहानिया सुनने के लिए मेरे चैनल से जुड़े रहे धन्यवाद